नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सम्यक धवन, आप देख रहे हैं Kayakalp Global. आज हम बात करेंगे कि बारिशों के मौसम में कैसे सफ़ेद दाग का कोरिलेशन है, क्या मानसून का कोई कोरिलेशन है सफ़ेद दाग से, और ऐसी क्या चीज़ें हम ना खाएं जिससे कि सफ़ेद दाग हमारे पूरे शरीर पे ना फैल जाए। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट किए। पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लोग ओपीडी में हमसे पूछते हैं और जब मेरे स्टाफ से लोग पूछते हैं, वो ये होता है कि हमारे सफ़ेद दाग, उनको ऐसा लगता है कि उनके सफ़ेद दाग बारिशों में बढ़ गए हैं। तो क्या ये सच है, ऐसा होता है कि सफ़ेद दाग बारिशों में बढ़ जाते हैं? मानसून में सफ़ेद दाग का साइज़ बढ़ने से कोई लेना देना नहीं है। आप दोनों बातों को ध्यान से समझें। सफ़ेद दाग की ट्रीटमेंट में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है बीमारी का बढ़ना, अंदर से बढ़ना, और दूसरा होता है रंग का जाना। ठीक है, सो पिगमेंटेशन एंड स्प्रेडिंग, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। कलर फॉर्मेशन एंड स्टेबिलिटी, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। तो जब लोग कहते हैं कि मानसून में हमारा सफ़ेद दाग बढ़ जाता है, उनको ऐसा लगता है कि उनका सफ़ेद दाग बढ़ रहा है, लेकिन एक्चुअली हो क्या रहा है कि जो उनका कलर वापस आया था समर्स में, वो वापस से जा रहा होता है। उसको वो बढ़ने, वो जब बात करते हैं डॉक्टर से या किसी से भी, वो उसको बढ़ना बोलते हैं, लेकिन बढ़ना नहीं है, वो जो कलर आया था वो जा रहा है। एक तो ये सिनारियो हो गया। सेकंड सिनारियो कि उनका एक्चुअली में सफ़ेद दाग बढ़ रहा है, एक्चुअली में उनके स्पॉट्स नए आ रहे हैं, पहले पाँच थे तो अब दस हो गए हैं, एक्चुअली में उनके स्पॉट का साइज़ बढ़ गया, अगर मान लो पहले एक सेंटीमीटर का था अब दो सेंटीमीटर का हो गया, उसको हम बढ़ना बोलते हैं। लेकिन बढ़ने का मौसम से कोई लेना देना नहीं है, बढ़ने का लेना देना है आपके लाइफस्टाइल से, आपके स्ट्रेस से, आपके फूड से, you know, आपके जेनेटिक्स से, आपकी इम्यूनिटी से। बढ़ने का मौसम से कोई लेना देना नहीं है, कलर फॉर्मेशन का मौसम से लेना देना हंड्रेड परसेंट है। तो अब बात करते हैं कि क्या मानसून में सफ़ेद दाग बढ़ सकता है? ऐसा नहीं है, ये मैंने क्लैरिफाई कर दिया कि बढ़ने का खून से लेना देना है, मौसम से लेना देना नहीं। लेकिन रंग, कलर फॉर्मेशन का मानसून से लेना देना है, वो इसलिए क्योंकि किसी भी टाइप की अगर आप vitiligo treatment लेते हैं, सफ़ेद दाग, ल्यूकोडर्मा या वाइट स्पॉट का आप ट्रीटमेंट लेते हैं, तो एक मेन स्टे जो है ट्रीटमेंट का वो है फोटोथेरेपी। फोटोथेरेपी कह लो या धूप दिखाना कह लो, कहने का मतलब है कि यूवी रेज, सनलाइट मिलना ज़रूरी होता है। एंड then monsoon के मौसम में, बारिशों के मौसम में जब बादल होते हैं तो उतना अच्छा हमें धूप नहीं मिल पाता है, उतनी अच्छी हमें यूवी रेज नहीं मिल पाती है। एंड that is why वो जो वेवलेंथ की यूवी रेज हमें चाहिए वो नहीं मिलती है। इसलिए काफ़ी पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि उनका रंग इतनी मेहनत से आया था। एंड I think सबसे कॉमन कंसर्न, सबसे कॉमन क्वेरी जो हमारे पेशेंट्स की भी आती है स्टाफ को, वो यही होती है कि पहले तो सर बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आ रहा था, लेकिन अब उतना अच्छा इंप्रूवमेंट नहीं आया, अब स्टेबल हो गया है या और कलर वापस नहीं आ रहा है। उसका रीज़न यही है कि आपका मानसून में धूप ना दिखाना, दिखा पाने का कारण ही ये रीज़न है। और इसलिए हम कई बार रिकमेंड भी करते हैं कि आप पुवा लैम्प परचेस करें, आप P U V A lamp purchase करें, जिससे कि अगर आप दिन में धूप नहीं दिखा पा रहे हैं तो आप रात को छः इंच की दूरी से दो मिनट तक अपने सफ़ेद दाग की सरगन मलहम लगाने के बाद सिकाई करें। तो ये एक एक ही एक ही बात है, जो PUVA लैंप के अंदर जो यूवी रेज होती हैं, जो वेवलेंथ होती है यूवी रेज की, it is the same as जो सनलाइट से मिलती है। तो अगर आप मौसम में ऐसे रहते हैं जहाँ पे धूप नहीं आ पाती है, आप जैसे बॉम्बे में, महाराष्ट्र में बहुत बारिश हो रही है, तो ऐसे सिनारियोज में आप PUVA लैंप परचेज कर सकते हैं ताकि आपके ट्रीटमेंट में गैप ना आए, ताकि आप जो इतनी मेहनत से दवाई खा रहे हैं, लगा रहे हैं, वो आपकी मेहनत बर्बाद ना जाए, राइट। ये था कोरिलेशन वेदर का सफ़ेद दाग से। अब बात करते हैं कि मानसून में ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपको खानी चाहिए जिससे आपका सफ़ेद दाग इंप्रूव हो जाए, ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल अवॉइड कर देनी चाहिए ताकि आपका सफ़ेद दाग फैल ना जाए। तो पहले बात करते हैं कि ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। नंबर वन है inflammatory food item. Inflammatory food item का मतलब है जो हमारे शरीर के अंदर पित्त को बढ़ाती हैं, हमारे शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन को बढ़ाती हैं, जैसे कि रेड मीट। अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो प्लीज़ रेड मीट यानी कि मटन खाना छोड़ दें। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो कच्चा टमाटर, सलाद में जो टमाटर मिलता है वो ना खाएं। अगर सब्जी बन रही है तो खा सकते हैं, लेकिन कच्चा टमाटर ना खाएं, बैंगन की सब्जी ना खाएं। ये कुछ दो इंपॉर्टेंट सब्जियां हैं जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। फ्रूट्स की अगर बात करें तो अब तो वैसे बारिश का मौसम आ गया है, लेकिन आम नहीं खाना चाहिए अधिक मात्रा में, बहुत एक्स्ट्रा you know spicy खाना नहीं खाना चाहिए, जिसमें से आपका लाल मिर्च हो गया, हरी मिर्च हो गया, बहुत अधिक मात्रा में ये स्पाइसीज नहीं खाने चाहिए। और इसका कोई वैसे स्टडी तो नहीं हुआ है, लेकिन अगर मैं डेटा की बात करूँ तो राजस्थान में हमारे देश में काफ़ी high amount of high prevalence of vitiligo है, and maybe it's because of the spice that they, उनके खाने में बहुत ज़्यादा तीखापन होता है, स्पाइस होता है उनके खाने में। हो सकता है कि इसलिए कोरिलेशन है स्पाइसी फूड का। एक और चीज़ जो आपको अवॉइड करनी चाहिए, जो कन्फ्यूजन रहता है लोगों को, वो होता है कि दही खा सकते हैं कि नहीं। तो हमारी रिकमेंडेशन रहती है कि दही आप फ्रेश दही खा सकते हैं, रात का बना हुआ आपने अगले दिन खा लिया, लेकिन उससे ज़्यादा पुराना दही, खट्टा दही आप अवॉइड करें, राइट। गाइज, ये थी एक बेसिक डाइटरी गाइडलाइन जो आपको फॉलो करनी चाहिए अगर आपको सफ़ेद दाग है। आपको जो मैंने बातें बताई हैं वो वाली सब्जियां अगर आप अवॉइड कर देंगे तो आपका सफ़ेद दाग जो है पूरी तरीके से शरीर पे फैलने से बच जाएगा। सिर्फ डाइट ही इंपॉर्टेंट नहीं है, इसी के साथ साथ आपको आपके माइंड को भी रिलैक्स होना चाहिए, आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो कम होना चाहिए। उसके लिए आप योगा या प्राणायाम कर सकते हैं या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो आपको पंद्रह से बीस मिनट तक आपके स्ट्रेस लेवल्स को कम करे, you know meditation, gymming, it could be anything for you जो आपके ध्यान को डाइवर्ट करे, जो आपके मूड को रिलैक्स करे, वो आपको करना चाहिए। पंद्रह से बीस मिनट डेली करना चाहिए ताकि आपका स्ट्रेस कम हो। अगर आप ये चीज़ें करते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि बारिशों के मौसम में, मानसून के इस सीज़न में आपका सफ़ेद दाग जो है वो बढ़ेगा नहीं, या अगर आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं कहीं से भी तो वो आपको एक हेल्प आपको एक हेल्प करेगा, आपके एडजुवेंट ट्रीटमेंट के साथ आपकी जो है रिकवरी को और इम्प्रूव कर सकता है और बेटर कर सकता है। गाइस, मेरा नाम तो डॉक्टर सम्यक धवन, आप देख रहे हैं Kayakalp Global का vitiligo यूट्यूब चैनल। मैं स्क्रीन पे कुछ बिफोर एंड आफ्टर की फोटोज़ आपके लिए लेके आया हूँ, जिससे कि ये वो पेशेंट हैं जिन्होंने घर बैठे बैठे सफ़ेद दाग का इलाज करवाया हमसे। इन्होंने यही गाइडलाइंस फॉलो करी, इन्होंने बहुत अधिक परहेज़ नहीं किए, बहुत स्ट्रिक्ट कोई डाइटरी गाइडलाइंस इनको नहीं दी गई थी। जो मैंने आप बातें बताई हैं बस वही इन्होंने करी हैं। They were just very sincere in their treatment and they were very honest and uh, their approach to treatment was very religious. बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने इलाज करवाया अपना और रिजल्ट्स आपके सामने ही। तो बहुत लोगों को लगता है कि vitiligo जो है वो ठीक नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है।
Even though vitiligo is an incurable disease as per you know modern medicine text books, allopathy की बुक्स में इसको लाइलाज बीमारी बताया गया है, लेकिन क्योर वर्ड और ट्रीटमेंट वर्ड को पेशेंट्स जो है ना वो कंफ्यूज करते हैं। अगर हम बात करें कि cancer, asthma, BP, sugar, thyroid, arthritis, multiple sclerosis, SLE, ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनका क्योर हो सकता है ना हो, आने वाला हो, लेकिन ट्रीटमेंट है। Cure and treatment are two different words, तो आप निराश ना होएं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि इसका यार कोई क्योर ही नहीं है तो अब हमारा क्या होगा, ऐसा नहीं है। ट्रीटमेंट है एंड ट्रीटमेंट लेना चाहिए, क्योंकि एक बार अगर बीमारी ऐसे पार्ट्स पे आ जाती है जहाँ पे कि जैसे कि नाक हो गया, होंठ हो गए, फिंगर टिप्स हो गया, प्राइवेट पार्ट हो गया, तो यहाँ से बीमारी को वापस रिवर्स करना बड़ा मुश्किल हो जाता है किसी भी डॉक्टर के लिए, right. Lip tip vitiligo is the hardest to treat vitiligo. Lip tip vitiligo, होंठों वाला सफ़ेद दाग किसी भी डॉक्टर के लिए बहुत ही मुश्किल है ठीक करना। इसलिए समय रहते अगर सफ़ेद दाग को पकड़ लिया जाए तो उसको रिवर्स करना आसान हो जाता है। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि इलाज है, ट्रीटमेंट है, लेकिन आपको सही टाइम पे सही संस्था के साथ जुड़ना चाहिए। गाइस, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। मौसम के कॉन्टेक्स्ट में जो आपके डाउट्स हैं, आई होप वो भी इस वीडियो में आंसर हो गए हों। धन्यवाद।